तो दोस्तों ठीक हो ना आप सब? तो लावा कंपनी रियलमी के पीछे हाथ धो के पड़ गया है। मैं आप लोगों को बताऊंगा एक कहानी, तब आप लोगों को समझ में आएगा। वैसे मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ lava blaze curvd 5G smartphone के बारे में, जो कि 5 मार्च को इंडिया में लॉन्च हो रहा है। यहाँ भी रियलमी का रास्ता काटा है इन्होंने, क्योंकि ये रियलमी 6 मार्च को लॉन्च कर रहा है, रियलमी 12 और रियलमी 12 प्लस। और पहले भी जब रियलमी 11 प्रो लॉन्च हो रहा था तभी उससे कम प्राइस में रियल लावा वालों ने लॉन्च कर दिया लावा अग्नि 2, और बहुत अच्छा बिका था, बहुत लोगों ने खरीदा था। अभी फिर वो ऐसा करने वाले हैं, रियलमी 12 प्लस लॉन्च होने वाला है और वही चिपसेट के साथ उससे अच्छे फीचर्स दे करके आप लोगों को lava blaze curvd 5G smartphone देखने को मिल जाएगा इंडिया में। उससे एक दिन पहले चार सॉरी पाँच मार्च को लॉन्च हो रहा है और रियलमी 12 प्लस 6 मार्च को लॉन्च हो रहा है। बात कर लेते हैं कि lava blaze curvd smartphone में आप लोगों को क्या कुछ फीचर्स वगैरह देखने को मिलेंगे और इसका प्राइस कितना होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसा ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। तो lava blaze curvd 5G smartphone में आप लोगों को क्या कुछ कंफर्म फीचर्स देखने को मिलते हैं जो कि लावा वालों ने कंफर्म किया है, वही सब कुछ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। फालतू में ये वो नहीं बताऊंगा। तो 6.67 इंच का आप लोगों को 120 हर्ट्ज वाला एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और कर्व्ड डिस्प्ले होने वाला है। चिपसेट की बात करें तो इसमें आप लोगों को मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का चिपसेट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा चिपसेट है। लावा अग्नि 2 5G smartphone में भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है।
G B RAM plus two fifty six G B ROM देखने को मिल जाएगा और डॉल्बी एटमॉस का आप लोगों को सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो साउंड काफ़ी तगड़ा इससे आने वाला है। पीछे के साइड में सिक्सटी फोर एम पी का आप लोगों को मेन सेंसर देखने को मिलेगा कैमरा का।
यही थे लावा की तरफ से कंफर्म फीचर्स। अब बात कर लेते हैं कि इसका प्राइस कितना होने वाला है इंडिया में। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना। तो lava blaze curvd 5G smartphone का प्राइस 16,000 से लेकर के 18,000 के बीच में होने वाला है। और जैसे ही इसके बारे में और भी कुछ फीचर्स वगैरह पता चलेंगे मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है ना। धन्यवाद।